हलो, हलो, स्पोक्समेन टिवी, हलो एदधा ही होंदा है न, अगर थोड़ी अठ कंटे दीनी पूरी ना होई होए ना तो स्वेर तक फिर तुसी अपना मानसिक संतूलन्द बना पाने हो ते ना ही किसे नाल गल बात कर पाने हो सश्यकाल दोस्तो, मैं एक आंग्शी सिंग, फिर तो तोड़ा निगा स्वागत कर दिया ते तुसी वेख रहे हो स्पोक्समेन टिवी दोस्तो, आज 16 मार्च आ चुकी है जिसनों की असी वोर्ल स्लीब डे दे नाम नाल जान दे है दोस्तो, नींद महज एक उस फोन दी बैटरी वरगी होंदी है जे कर तुसी सारी रात उस फोन नू चार्ज ना करो ना ता सवेरे तुसी उस फोन दे नाल फिर सेल्फी हैं ले सक दे हो ते नाहीं किस दे नाल गल कर सक दे हो ते साड़ा शरीर दा भी कुछ अजेहाई साब होंदा है जे तुसी अपनी बोडी नू या अपनी शरीर नू सारी रात रेस्ट नहीं दे पान दे ता सवेर विच ओवी डाउनी महसूस कर दी है क्योंकि आज का लोकां दे विच नंबर वान बनन दी खोड जाग चुकी है जिस करके ओओ रात पर कुछ ना कुछ सोच दे रेंदे ने जिस करके ओना दी नींद किते ना किते पूरी नहीं हो पान दी ते उस दे राही उनना दे अंदर बिमारियां करकर जान दियाने ते अज वर्ल स्लीप डेते इसलिए ही मनाया जान दा है कि लोकां नू इक नींद दी इंपोर्टन्स दसी जा सके ते लोकां नू जागरूत किता जा सके ते आज मैं पांच गया है जी चंडीगर दे स्तारां सेक्टर दे विच ते लोकां तो एही जानना चाननी है कि की उनना दे लिए कम जाधा जरूरी है या उनना दी नींद क्योंकि आन वाले समया दे विच जिस तरह नाल लोक अपनी जिंदगी वतीत कर रहेने उस दे नाल उनना बेमारियां भी उननानों बहुत जाधा लाग रियाने तो आज लोकां तो पोच दे आज जान दे हैं कि आठ कंटे अपनी नींद दी पूरी कर देने या कम नों ही सबता उपर राख देने स्वेरे बंदा सही टाइम ते उठ जे तो देन दा बाकी सारा टाइम वदिया जानता है तो कहने ने साध्य चार तो सटे पांजाली नींद जेडी हों दीया हो पूरी अमरतवेला हों दा जो जो जी नींद आन दीया जे ओ समेच बंदा उठ गया ता मतलब पारी हो गया हो तो मेरे नल भी कुछ है जेही शक्स खड़े ने तोना नल गल करने के साध्य चार तो पंजाली नींद जेडी बहुत ओखी हों दीया है चड़नी तुसी कि में कर पन्ने हो बिलकुम एम जी सब तो वड़ा कॉस्टन पुछे तो ही तीडी साध्य चार तो पंजाली नींद जी पंजाबी जी केंदरी कोकला नीद कोकला नीद ये लालो छटनी एक कसाब जालो जी सन्याव चट देना राजपाट शट देना और वक्की उठता है जी में सेरे चार बजे लगपक सहर बगारा चले जाई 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 फिर द्वारा ता गंडा सोई देडी जो नीद है ना तो को लेखा ही नीजी जब्ला के कंडेलियों मै пригड़ी जाई तो कर वांग करनी और सेत्व गरीजिक फालने अपने शरीर नूँ एक फोन वर गई है के प्रपर जबें फोन चार्ज कर दें तो बोडी नूँ चार्ज करना जरूरी है तो तुसी अपनी बोडी नूँ किनी देर चार्ज कर दें लोग की बढ़चार देखे ने दपेरी भी संदे ने रात नुँ लगपक लमना टाम संदेने पर नहीं नीद वहाद भी पच्छा कंटे दो बाद नहीं लेनी चाहिए तो आज की यूग में हाराथ मी पैसी को निंद पूरी होती किसी को नहीं होती पर सबसे अछह यह है कि कि पूरी ने उसका समधान यह है कि रात को कई से पार्टी से कहीं से भी आए रात को किसी चैनल पर भी अपना धार्मी भजन सुन ले और भजन सुनने पाइब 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 नीद नहीं आएगी नहीं है तो जय माता ही कर ले या ओमनमोश है कोई जिसको मानता है बगवार उ उसको मानने से उसको दस मिंट के अंदर नीद ऐसी आएगी और सुबह अराम तक आट गड़ने पूरी नीद करेंगा अधर्वाइस क्या कि आज की लेड़ में आदमी इतनी भाग दोड़ रहा है कि उसकी नीद पूरी होना बहुत मुश्किल है एक चीज और भी कहना जाता बहुत ही सोनी गाल कई एना ने के अराद दी नीद अगर तुसी लेनी होवे या कई वार थोनु कोई दुविदा भी आवे नीद नहीं पूरी हो पारी तो उस पर मातमा दे चरनाच एक वार जरूर मत्था डेख तो थोनु नीद जरूर मिल चाहेगी आज उसे किनने गंट बहुत जादा है पर नहीं मैं शायद किते न किते गलत सी लोग एदने भी ने जिननली कोई पैसा एन्य माइने नी रखता होना दी नीदी बहुत इंपॉर्डटन है पैसा जी कमाया नी जड़ना आता है पैसा अड़ाओ भी न क्यों असी नसा पता ना करो जैम जाओ शरीर जादा हो जादा है जादा फाल तु जड़ना जाओ असी यह गालस होच दे है तो उसके लिए मैं यह बोलूंगा आज के जो टीनेजर्स हैं वह ज्यादा तर अपने सोशल साइट्स में लगे रहते हैं जैसे कि मैं अपनी एक्जांपल दे सकता हूं है ना तो मेन कान मैं य है चाहिए क्लास है और मैं पोले हों कि हमें अपने आपको फट रहना है जाएक्टीफ रखनम है और जो आपने दूसरे वर्कर सब्सों हमारे आजकल कि उनको ऐसे मलब उनकी अच्छी नहीं मिलती तो उनको हाड़ वर्क करना पड़ता है तो वो तो सिरफ उनकी जो गौर्मेंट है उनकी वज़ा से करना पड़ता है बस यह सुबह 430 उटने के बाद रात को अपना घर पहुचना होता है साड़े 11 12 बजे उसके बाद डाइट के वो फिर घरवालों की सुननी फिर दुबारा सुबह साड़े चार बजे उठना होता है तो नींद पूरी होई नहीं पाती अभी भी आप देखो आइस बिल्कुल रेड़ हुए है आप दो तीन दिन का वे अपना ब्रेक ले रखा है गूमने आयो है चंदिगड वैसे हम पीछे से दिल्ली से है दिल वाले दिल्ली वाले हां तो जैसे मैं बात कर रही थी है जो टॉप MNC कंपनी जिसमें लोग इत्ती देर तक काम करते हैं तो आपको क्या लगता है कि पैसा ज़्यादा जरूरत है या आपके बॉड़ी नहीं नहीं हेल्थ सबसे ज़्यादा जर हमारे व्यूवर्स को देना चाहते हूं बस मैसिज यही देना चाहता हूं मैं स्टे फिट हल्थी खाओ हल्थी रहो सो आप कितने घंटे की पहले यह बताएं नींद लेते हैं मैं आट से दस घंटे सोता हूं डेली मतलब रात के टाइम 11 प्यम सो जाता हूं और मॉर्निंग मैं आठ यहां बजे में उठता हूं जैसे कहते है अरली टु बेड अली टु राइस तो नौ बजे सोना चाहिए तक ग्यारा कैसे बज जाते हैं अपर अपना टाइमिंग यहां से मैं स्टोर मैनेजर हूं स्टोर दिख रहा हूं यहां पर तो ग्यारा बज़ आता हूं में और नौ बज जाते हैं मुझे यहां पर क्योंकि मुझे स्टोर क्लोज करना वड़ता है सारी स्पॉंसिबिलिटीज हैं मेरे ओपर यहां पर तो मैं पूरी टाइम यहां पर देता हूं और उसके बाद देन नौ बजे रूम पर जाना फिर अपना खाना बगारा खाके और प पूरी कर पाते हैं तो क्या महसूस आपकी बॉडी क्या महसूस करती है तो आट से दस गंटे दस गंटे पूरे आपर शिफ लगाता हूं तो रात को तो आराम से 11-12 बजे मतलब कभी आप पारटी बारा हो तो एक बजे एक भी बज जाता है तो वैसे मुझे पूरी हल्दी पिता रहे हैं अपनी नीद पूरी दे रहे हैं जिस तरह कि मैं पहला ही गल करके हटी है कि नीद साधी जिंदगी विच बहुत ही एहम रोल नी बॉंदी है जैकर तुसी अपनी नीद पूरी नहीं ले पाँंदे ता तो डे अंदर किनिया बिमारिया पनप दियाने ता थो किस तरह दिया प्रॉब्लम्स अगे फेस करनी है पहन दियाने ता उनना थो जानकारी देन दे लिए अज में डॉक्टर साहब नहीं मिलान वाली है तो उनना था नाम है अमित कुमार मंडल जो की चेस्ट स्पेशलिस्ट ने ते आओ उनना ली मिलानी है तो इसका नीद के सा किस तरह का मतलब संपर्क बनता है नीद की प्रॉब्लम्स जो होती है कई प्रकार के हो सकती है और आम तोर पे नेरोलोजिस्ट और चेस्ट पेशलिस्ट दोनों डील करते हैं पर जिनरली जो लाब्स होते हैं वो जनरली चेस्ट पेशलिस्ट ही यूज करते हैं और जातर प एक तो आपन को नीडन नी ले पाते हैं, तो अगर बंदा, अगर कोई इंससान अगर अपोनी पूरी नहीं ले पाता तो किस तरह की उनको प्रॉबलम्स आने वाले टाइम में फेस्करने पड़ सकती है? important यह है कि एक तो जो competition के या number one रहने के लिए जो नीद नी आना वो अलग पहलू है वो दूसरी problem है हम normally जो as a as a doctor as a medical person जो deal करते हैं ये उनके साथ problems आती है नीद के साथ जो diabetes है थोड़ा सा मुटापन है हाइपोटेंशन हैं या kidney के तकलीफे हैं या दिमाग की कुछ problems हैं और जिसके साथ साथ खराते और नींद की जपकी आना दिन के टाइम बैठे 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 बहुत सारे होते हैं जो scooter चलाते जलाते हैं two wheeler या गाड़ी चलाते जलाते हैं सो जाते हैं बहुत सारे patients हमारे पा चाहिए कि problem क्या उसका सुल्जाव होना चाहिए पहले diagnosis होनी चाहिए उसके बाद उसका सुल्जाव या treatment पर आ सकते हैं तो वही मेरा फिर से क्वेशन रहता है कि अगर नहीं नहीं पूरी होती किसी इनसान की तो किस तरह का उस पे दिमाग पे वो चीज़ असर करती है तो जिसकी शुरुआत प्रॉब्लम यह होती है कि सबसे पहले तो एक नॉर्मल फैमिली मेंबर या जो स्पाउस या जो उनके फैमिली मेंबर सोगी है पीशन खुदी बताएगा साथ कि एक तो खराटे के तकलीफ से मेरे मेरे साथ कोई सोना नहीं चाहते हैं सेकेंड बैठे ब पर जब प्रॉब्लम बहुत जादा बढ़ जाती है तब मने वाग्याने कि आप मेंटल डिसॉडर्स होने लगती है तब उनको लगता है कि मैं दूसरों से इंफिरियर हूँ इन कॉम्पलिक्स डेवलप होने लगती है और साथ क्राटे के साथ और मेडिकल प्रॉब्लम इस एक जैसे नहीं समझना चाहिए अलग अलग इसके treatment directions अलग अलग है इसके कारण अलग अलग है तो बाकी ये बात भी कहते हैं कि अगर जिस इनसान की नींद पूरी नहीं होती तो इसका जो attitude है वो negative होना शुरू हो जाता है ज्यादा चिड़ना शुरू हो जाता है और जो मह है और बहुत सही जवाब और सवाल भी है इसमें जवाब के तावर पर ये मैं कहूंगा कि येस जैसे मैंने बताया था कि थोड़ा सा कॉम्पलेक्स डेवलप हो जाती है बिकर उनको लगता है कि मैं बाकियों के तरह मैं performance नहीं कर पा रहा हूं और अपना ही performance कराब होते रह मैं किसके साथ adjust नहीं करना और ये persons अलूफ हो जाते हैं और जिसके वज़े से बलकी जहां पर वो cycle को तोड़ना चाहिए वो cycle में फंसते जाते हैं वो अलग अलग होता जाते हैं society से अलग, दोस्तों से अलग, परिवार से अलग और फिर कहीं अपने एक दुनिया में फंस अगर जो आठ घंटे की नीन ले गया हना तो उसने जो सपने में लिया बहुत बार ये भी होता है कि जो इनसान को सपने बहुत आते हैं वो जो दिन में कुछ नहीं पूरा कर पाता वो अपने रातों को लेता है कि किस टान मन आपका subconscious mind जाग रहा होता है तो उस टाइम आप जो सपने में ही वो चीजे जीते हैं जो आप reality में करना चाते हैं इसमें दो important चीज़ें आपने बहुत अच्छा सा हाइलाइट किया है एक है नीन की घंटे और एक है सपने दो अलग अलग पॉइंट होई उसमें लोंगा नीन की घंटे आपने जैसे बच्चा पैदाशी द जिसे बच्चें जादा सोते हैं, जैसे हमारे उमर साठ साथ से उपर हो जाती हम कम घचते हैं, बट एक्टिव पूरे रहना चाहिए हैं. सेकंड जो नींद, जातर लोगों को, जिनकी नींद अच्छी हो रही हैं, नॉर्मल हो रही हैं, वो किसी को अपना जो ड्रीम्स हैं, जो सपना हैं, वो याद नहीं ही रहते हैं, सपने सब देखते हैं, जहां पर हमें सपने आते हैं, बट जातर पेशन्स को यह ऐसास ही नहीं या याद ही नहीं होगा कि कॉन से सपने देखे थे लेकिन जिनकी नींद टूट रही है, रात को डिस्टर्बंस हो रही है, उसको याद रहेगा कि मैं क्या सपना देखते वह उठता हूं और बहुत टाम पर वह अचानक उठते हैं, तो इसलिए घबराहट से उते हैं, उस टा डॉक्टर से जाके एक बार ज़रूर मिलें। जैसे 16 मार्च अब स्लीब डे की अवेरनेस है तो आप हमारे दर्शकों को क्या इस चीज का एक मैसेज देना चाहते हैं कि अवेरनेस और जागरुपता कैसे फलाई जा सकती हैं। ओके इंपॉर्टन्ट टेक अवेर मेसेज इसमें मैंना यही बताना चाहूंगा कि दुनिया वर में ऐसे बिमारियों के दिन सेलिबरेट इसलिए किया जाता है ताकि हम अवेरनेस जो आपाई हैं सोसाइटिक अंदर ताकि लोग इस ऐसे बिमारियों से सफरिंग कम हो यह जो स्लीप अपनिया या स्लीप डिसॉर्डर आम तर पर हम लोग कहते हैं लाइफ स्टाइल डिसॉर्डर इसके मतलब है कि हमारा जैसे जीवन हमने आपने अपार बना लिया है उस तरह से हमारी यह प्रॉबलम्स हम अपने आपको लाते हैं हम ना तो जो मैं टेक ओम मेसेज़ पर शॉटली आऊंगा कि आप सही टाइम पर खाएं सही टाइम पर सोएं सबसे हलका खाना रात का होना चाहिए और कम से कम दो से तीन घंटे पहले होना चाहिए सबसे भारी खाना मॉर्निंग में ब्रेक्फस में होना चाहिए और मजधार लांच टाइम होना चाहिए हम बि एक्सेसाइस, गुड डायेट, टाइमली स्लीप और अपना एक जो बैलेंस है, वो मेंटेन करें, फैमिली, वर्क और सोसाइटी के बीच में, यह है मेरा टेको मैसेज रहेंगे. पर दोस्तों, मेरी थोड़े तो सिर्फ इक ही गुजारिश है, कि पैसा या नाम हर एक चीज ने समय देना थोड़ें कोल आ ही जाना है, तो वर्ल्ड स्लीप डेदा जागरू करंदा वी यही मकसद है कि तोड़ी नीद, तोड़ी शरीर देले बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि कि थाड़ी जो नीद है, एस अनुविक तरह दी उर्जा दिंदी है, ते ओस उर्जा दे रही ही, असी अपने सपने, अपना पैशन, अपनी हर एक चीज नू पूरा कर सक दें, तो अखीर विच में थाओन वही कहना चाहूंगी कि वर्ल्ड स्लीप डेते हर किसे नू जाग